अस्सलामों अलेकुम दोस्तों आज हम आपको एक ऐसी बच्ची का वाक्या सुनाने जा रहे हैं जिसको सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि ऐसा कैसे हो गया जे हाँ, एक बच्ची जिसकी उम्र पांच साल थी, वो मा बन गई और उसके साथ फिर क्या हुआ यह देखने के लिए विडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा तो चलिए, विडियो शुरू करते हैं हमारे गाउं के बरावर वाले गाउं में नज्मा नाम की एक औरत रहती थी नज्मा की दो बेटिया थी बड़ी बेटी का नाम सहर और छोटी बेटी का नाम कुलशन था नजमा के शोहर असलम का टाइफॉइट बुखार होने के वज़र से इंतकाल हो गया था और इस वक्त नजमा की बेटी कुलशन दो साल की थी नजमा एक अनपड़ खातुन थी शोहर की वफात के बाद वो अपने माई के चली गई नजमा के मावाब भी आखिर कितने दिन तक अपनी बेटी नजमा और उसकी बेटियों का बोज उठा थे तो ऐसे में उन्होंने नजमा से बात की कि बेटा हम तुम्हारी दूसरी शादी कर देते हैं अल्ला जाने हमारी कितनी जिंदगी है हमारे बात में तुम किसके दर पर जाओगी तो ऐसे में नजमा ने दूसरी शादी करने से इंकार कर दिया और अपनी बच्चों को लेकर अपने घर आ गई नजमा आखिर अपने शोहर की संभाली हुई कमाई भी कितनी दिन तक खाती नजमा ने हार मान ली और दूसरी शादी कर ली नजमा का दूसरा शोहर अकरम दिल खुश था लेकिन सक्त तब्यत का मालिक था अकरम नजमा को अपनी बेटियों की तरह समझता था वो उनसे बहुत प्यार करता था अकरम की बैक की फैक्टरी थी और नजमा भी अकरम का साथ देने के लिए घर में बैक सीने लगी नजमा अकरम की शादी को साल हो गया था तो नजमा ने एक नन्ने शैजादे को जनम दिया अकरम बहुत खुश था कि अकरम की तवज्जो नजमा की बैटियों से कम होती जा रही थी और उसका रुजहान अपने बैटे की तरफ हो गया था कि उसका बैटा अगर जरा सभी रोता तो वो नजमा को डानता कि यह क्यों रो रहा है इसी वज़ा से नजमा का तकरीबन सारा ध्यान अपने बैटे की तरफ ही रहता था सहर और गुलशन जब भी अपनी अम्मी को कोई काम के लिए कहती तो नजमा सहर को कहती कि बैटी तुम अब बड़ी हो रही हो अपना काम खुद किया करो और साथ में गुलशन को भी देख लिया करो इसी वज़ा से सहर ने तकरीबन सारा काम खुदी करना शुरू कर दिया था और उम्र तकरीबन बारा साल की हो गए थी और सहर जिस बाजी के पास टूशन पढ़ने जाती थी उसके शादी हो गए थी सहर स्कूल नहीं जाती थी क्योंकि नजमा जिस गाओं में रहती थी वहाँ पर कोई स्कूल ना था इस बार सहर का अब्बू अकरम चाहता था कि सहर आठवी के पेपर दे और मैं उसको गवर्मेंट स्कूल में दाखिला करवा हूँ जब सहर की ट्यूशन वाली बाजी की शादी हो गई तो नजमा ने अकरम से सहर की बात की कि बोड के पेपर करीब है सहर की ट्यूशन का क्या करना है तो अकरम नजमा को कहने लगा कि तुम फिक्र ना करो मेरे भाई का बेटा सहर से MMA English करके आया है और उसने इंट्यूशन सेंटर खोलना है, मैं उससे बात करूँगा, लेकिन सहर को उधर ही रहना पड़ेगा, तो जुबेदा अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए मानगे कि हाँ ठीक है, एक महीनी की बात तो है, अकरम सहर को अपने भाई के घर छोड़ाया, अपने भतीजे लगी, तो ऐसे में सहर अब वकास के घर में रहने लगी थी, जब सारे बच्चे अपने अपने घरों में चले गए थी, तो ऐसे में सहर उदास हो जाती, वो रोज अपनी अम्मी से फोन पर बात करती और अम्मी को कहती, कि अम्मी मेरा यहाँ दिल नहीं लगता, मुझे यह नहां से ले जाओ, और उसकी अम्मी कहती कि बेटा, कुछी दिन की बात तो है, फिर तुम्हें घरी तो आना है, अब सहर को वकास के घर में रहने का यह फाइदा था, कि जब भी वो चाहती, अपनी पढ़ाई की लिहास से कुछ भी वकास से पूछ सकती थी, एक दिन रात क से तकरीबन 12 साल बढ़ा था, तो जब सहर वकास के पास आकर बैठी, तो वकास ने सहर के साथ छेड़ खानी शुरू कर दी, और सहर उटकर अपने कमरे में चली गई, अगले दिन सहर ने अपनी अम्मी को फोन किया, कि अम्मी, मैं आपके पास आना चाहती हूँ, मैं आपक फिर सहर ने अपनी अम्मी को कहा, कि अम्मी अब्बू को बोले कि मुझे यहां से ले जाए, मेरा यहां दिल नहीं लग रहा, सहर जब भी अपनी अम्मी को फोन करती, तो अपनी अम्मी से खुल कर बात नहीं कर पाती, क्योंकि वकास उसके पास ही खड़ा होता था, नजब सी हजार बैक का ओडर आ गया तो अकरम के मुलाजिम जो की जा चुके थे और वहां पर बस दो ही मुलाजिम मौजूद थे जो की फैक्टरी में ही रहते थे तो ऐसे में हजार बैक का ओडर अकरम ने अपने मुलाजिमों के साथ मिलकर तैयार कराया नजमा ने अकरम को बहुत लेकिन फैक्टरी में मशीने चलने की वज़र से अक्रम को पता ना चल सका और दूसरी तरफ वकास के घरवाले किसी शादी में चले गए थे और आज घर में वकास और सहर बिल्कुल अकेले थे वकास सहर के कमरे में आया और कहने लगा सहर राष्टों में कुछ पढ़ना नहीं था और सहर ने अपनी आखें नीची ही रखी जब वकास सहर के करीब आकर बैट गया तो सहर उटकर जाने ही लगी थी तो वकास ने एकदम से उसको बैट पर धक्का दे दिया और सहर को अपनी हवस का निशाना बना लिया अगले दिन सहर का अब्बू अकरम उसको लेने आ गया और बोला कि मुझे तो लगता है कि तुम्हें पढ़ाई में कुछ दिल्चस्पी ही नहीं है जो रोज अपनी अम्मी को फोन करके कहती हो कि मुझे घर बुला ले मुझे घर बुला ले तो अकरम की इस बात पर वकास भी बोलने लगा हाँ चचा जाँ आप सच कहते हैं इसे पढ़ाई में कोई दिल्चस्पी नहीं है जिस दिन से आये ना बस यही रट लगाए बैठी है कि मुझे घर जाना है मुझे घर जाना है तो अकरम कहने लगा कि बेटा वकास मैं ही पागल था जो इनके शौक पूरे करने चला था भला आज तक कोई सौतेली आउलाद भी अपनी हुई है और सौतेली आउलाद ने कभी किसी की खौईश पूरी की है आज इस लड़की ने मुझे बता दिया कि मैं इसका सौतेला बाप हूँ इतना कहकर अकरम सहर को घर ले गया और सहर जब घर आई तो अम्मी के गले लगकर फूट फूट करोई और अपनी अम्मी को वकास के बारे में सब कुछ बता दिया कि अम्मी पहले तो मुझे वो चार से पांच दिन तक छिड़ता रहा और जस दिन घर में कोई न था उस दिन उसने मेरे साथ ज्यात्ती की मैंने उसे बहुत रोका लेकिन वो बाज नहीं आया नजमाने जब ये बात अपने शोहर अकरम को बताई तो अकरम ने फौरण अपने भतीज़ वकास को फौन किया कि वकास तुमने ये क्या हरकत की है तो वकास बोला कि चचा जान आजकल तो नेकी को कोई जमाना ही नहीं है मैंने तो आपके साथ नेकी की थी और आपने मुझे ये सिला दिया अक्रम ने वकार इसके बात सुनी तो उसने नजमा से का करवादी न मेरी बेश्ती मेरा भतीजा कह रहा है कि मैंने तो ऐसा कुछ नहीं किया है और नहीं मुझे इस बारे में कुछ पता है उसके बाद फिर अक्रम अपनी बेटी सहर को कहने लगा ऐसा कुछ भी नहीं है ये सब बस सहर के ना पढ़ने के बहाने है ये सब जूट है और उसके बाद अकरम ने सहर के ऊपर थपड़ दे मारा और कहा नहीं पढ़ने जाना तो मत जाओ कम से कम मेरे भधीजे के ऊपर इतना गंदा इल्साम तो मत लगाओ ये कहकर अकरम अपने कमरे चला गया सहर अभी बारा साल की बच्ची थी उसके साथ जो सुलूग वकास ने किया उसने लबस पर लबस अपनी अम्मी को बताया वक्त गुजरता गया तकरेबन पांच महीने गुजर गया और सहर की जिसामत में काफी फरक आ गया था एक दिन सहर की अम्मी ने सहर की हालत खराब देखी तो उसे लेकर वो अस्पताल चली गए और वहां जाकर सहर और उसके अम्मी को मालुम पड़ा कि सहर माँ बनने वाली है तो ऐसे मैं सहर की माँ और भी ज्यादा परेशान हो गई और गुमसुमसी हो गई और सहर को अपने सीने से लगा कर रोने लगी नजमा को वकास पर बहुत गुसा आ रहा था वो सोच रही थी कि मैं वकास को नहीं छोडूँगी तो फिर नजमा ने डॉक्टर से कहा कि क्या हम ये बच्चा जाया करवा सकते हैं तो डॉक्टर ने कहा कि नहीं मा की उम्र बहुत कम है और अगर हम ऐसा करेंगे तो मा और बच्चे दोनों की जान को खत्रा हो सकता है नजमा बहुत डर गई घर जाकर उसने अकरम को सब बता है तो अकरम बोला कि मैं दوبारा अपने भाई और भतीजे से बात नहीं करूँगा पहले ही जब मैंने फोन किया था तो उसने मेरी कम बेस्ती न की थी इसी के साथ अकरम ने कहा कि अब ये लड़की इस घर में नहीं रहेगी तुम चाहती हो कि सहर जिंदा रहे तो इसे इस घर से जाना ही होगा मैं लोगों की बाते नहीं सुन सकता लोग तो मुझे ही बुरा कहेंगे और कहेंगे कि सौतेले बाप ने दिखा दी अपनी आउकात हम सब के लिए बहतर यही होगा कि सहर इस घर से चली जाए और इसमें सहर की भी भलाई है उसके बाद अकरम सहर को अपनी खाला के घर ले गया अकरम की खाला कहने लगी भला मैं क्यों उस बदनामी के धेर को अपने घर में रखू जाओ यहां से अरे भाई लोग मुझसे क्या पूचेंगे कि यह कौन है तो उसके बदले में खौद मैं क्या बताऊंगी मेरी भी कोई इज़त है और मुझसे भी लोग तरह-तरह के सवाल पूचेंगे और वैसे भी मेरा तो उसके साथ कोई रिष्टा ही नहीं तुम तो फिर भी इसके बाप हो और जब तुम इसके बाप होकर भी इसे अपने घर में नहीं रखना चाते हो तो फिर मैं भी तुमें आराम और सुकून से नहीं रहने दूँगे भाया तुम इसे यहां से ले जाओ तो ऐसे में अकरम सहर को वापस घर ले आया और नजमा को बोला अब इसका बच्चा जाया करवा देते हैं तो नजमा रोने लगी और अकरम को कहने लगी कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर ये बच्चा जाया करवाया तो सहर की जान को खत्रा है नजमा ने सोच लिया था कि अकरम कुछ करे या ना करे लेकिन वो अपनी बेटी को इंसाफ दिला कर रहेगी अगले दिन नजमा सहर को लेकर वकास के घर चली जाती है जब नजमा वकास के घर जाती है तो वकास अपनी चाची नजमा और सहर को देखकर चौँक जाता है और वकास के चहरे का रंद बदल जाता है नजमा वकास के चहरे के तासुरा देखकर अंदाजा लगा लेती है किस कमीने ने ही मेरी बेटी के साथ ज्यात्ती की है वकास के माबाब कहते हैं कि बेहन बैठी है क्या लेंगी आप तो नजमा बोली कि कुछ नहीं मैं बस यहीं से गुजर रही थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपका हालचाल पूछती चलो उसके बाद नजमा सहर को लेकर अपने घर चली गई नजमा के जहन में कुछ चल रहा था लेकिन पता नहीं वो क्या था उससे अगले दिन नजमा ने वकास को फोन किया और कहने लगी कि मुझे तुम से मिलना है और जब वकास अपनी चाची नजमा के घर आता है तो नजमा बड़े प्यार से वकास से बाद करती है कि बेटा ये सहर तुम्हारी अमानत है तुम इससे शादी कर लो और इसे अपने घर ले जाओ लेकिन वकास आगे से गुसे में बोलता है और कहता है कि चाची आप किसी और का इल्जाम मुझ पर क्यों थोप रही है तो नजमा ने भी गुसे में कहा ये किसी और का इल्जाम नहीं बल्कि तुम्हारा गुणा है और तुमें ये कुबूल करना ही होगा कि ये गुना तुमने किया है बोलो तुमने मेरी बेटी के साथ जादी की है या नहीं वरना मैं सब को बता दूँगी नजमा अपने मोबाइल में सब रिकॉर्ड कर रही थी लेकिन इस बारे में वकास को कुछ भी पता ना था पहले तो वकास माना ही नहीं और फिर अचानक गुस्से में बोला कि हाँ मैंने तुम्हारी बेटी के साथ ज्यात्ती की है बोलो क्या करोगी मैं तो लड़का हूँ मेरे तो कहीं न कहीं शादी होई जाएगी लेकिन तुम्हारी बेटी की बतनामी होगी वो अलग और तुम्हारी बेटी के साथ ना कोई शादी नहीं करेगा जाओ, बताओ सबको कि मैंने तुम्हारी बेटी के साथ ज्यात्ती की है यह गायकर वकास जाने के लिए मुड़ता है तो नजमा वकास की बात सुनकर बहुत गुस्सा हो जाती है और नजमा पीछे से वकास की गर्दन में छुरी मार देती है और वकास की वहीं पर मौत हो जाती है और उसके बाद नजमा अपनी बेटी को लेकर अपने बेहन के घर जाती है और अपनी बेहन को अपनी बेटी की सारी दुख की कहानी सुनाती है नजमा की बेहन को ये सुनकर बहुत दुख होता है और वो नजमा की बेटी को अपने घर रख लेती है और उसके बाद पुलिस नजमा को वकास के कतल के जुर्म में पकड़ कर ली जाती है और अकरम को जब इस बात का पता चलता है तो वो नजमा से थाने मिलने जाता है और जब वो नजमा से मिलता है तो उससे कहता है कि नजमा तुमने असब क्या किया तो नजमा ने मुबाइल में की हुई रिकॉर्डिंग अकरम को सुनाई तो उसने कहा कि मुझे क्यों नहीं बताया मैं उसे खुद देख लेता तो नजमा ने कहा कि आपको बताया तो था लेकिन आपने कुछ किया नहीं मुझे अपनी बेटी की बहुत तकलीफ थी इसलिए अपनी बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए मैंने ये सब किया थाने के इंस्पेक्टर ने नजमा की रिकॉर्डिंग सुनी तो उसे भी बहुत दुख हुआ फांसी और उमर कैद की जगा नजमा को दस साल की कैद हो गई और इधर नजमा की बेटी सहर ने एक मुर्दे बच्चे को जनम दिया सहर की खाला उससे बहुत प्यार करने लगी थी और वो नजमा और उसकी बेटी सहर की सारी हकीकत जानती थी सहर की खाला जानती थी आपको इसके बारे में क्या लगता है कमेंट में अपनी राय का हिसार हमें जरूर बताईएगा इसे के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो मिलेंगे आपसे एक और नई वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिस